देर पहले इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब पहुंच चुके हैं कीव यूक्रेन और और वहां पर इंडियन डायस्पोरा चांटिंग भारत माता की जय और मोदी मोदी मोदी। पाकिस्तानियों, ये क्या हो गया?
अमेरिका के अंदर वो एटीट्यूड ऑफ डोमिनेंस है और उसी एटीट्यूड ऑफ डोमिनेंस के दम पर या उसके अकॉर्डिंग इंडिया को वो हैंडल करना चाहता है या इंडिया के इंडिया से अपने रिलेशन एस्टेब्लिश करना चाहता है। और इस टाइम पर मोदी जी इस एटीट्यूड को झेलने वाले नहीं हैं।
बात अगर नरेंद्र मोदी मीडिएशन करा देगा, आपको क्या लगेगा अमेरिकन को ये अच्छा लगेगा? अमेरिकन को ये अच्छा लगेगा क्या वो मीडिएशन करा दे?
समस्या यह है कि जैसे जैसे भारत आगे बढ़ रहा है, भारत का रुतबा जो है वो दुनिया के अंदर बढ़ रहा है। और रशिया यूक्रेन वॉर के टाइम पर जब दुनिया में गेहूं चावल की कमी पड़ी हुई थी, तब भी इंडिया ने अपनी लीडरशिप दिखाई और उस लीडरशिप को इस तरीके से दिखाया। इस चीज का रिजल्ट पता है, रिस्पॉन्स पता है क्या था? इजिप्ट के जो अल सीसी प्रेसिडेंट थे वो इंडिया आए, इमोशनल होकर रोने लग गए कि इंडिया ने हमें बचा लिया। भाई साहब 26 जनवरी की परेड में चीफ गेस्ट बन के आए हुए थे।
यही तो रौला मचा हुआ है, कोई मुल्क जंग बंद नहीं कराना चाहता, कोई <laughs> मुल्क जंग बंद नहीं कराना चाहता। जो जो वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज और अमेरिका है वो खामोश होकर बैठे हुए हैं।
लेकिन मैं आपको सिर्फ एक बात बताऊं कि ये जो जंग का ये महाज है ना, यानी अमेरिका चाइना और नेटो अमेरिका, इसका एक महाज तो हो गया ये जो साउथ चाइना सी में नज़र आता है, एक आपको अफ्रीका में नज़र आ रहा है जो मुख्तलिफ सूरतों में, एक आपको नज़र आ रहा है ये मिडिल ईस्ट और अफ्रीका में इधर।
ये वेस्टर्न कैपिटल्स हैं वो बड़े खुश हैं इस हवाले से कि जी आ, मोदी साहब Ukrain पहुंचे हुए हैं। यूक्रेनियन लीडर भी फ़ोन करते रहे नरेंद्र मोदी को और रशियन लीडर से भी बात होती रही है।
नमस्कार दोस्तों, Jai hind. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शुक्रवार को Ukrain के दौरे पर पहुंचे। 2022 में रूस के साथ युद्ध शुरू होने के बाद यहां वो पहली बार जा रहे हैं। कड़ी सुरक्षा में वो लगभग 10 घंटे ट्रेन यात्रा करके यहां पहुंचे हैं। PM modi ने इस यात्रा की पुष्टि करते हुए कहा कि यह भारत Ukrain की दोस्ती की गहराई लाने का अवसर होगा। PM modi Ukraine जाने से पहले पोलैंड की यात्रा पर गए थे। पोलैंड से PM modi के साथ भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजित डोभाल और भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर भी गए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी युद्धग्रस्त देश Ukrain की ऐतिहासिक यात्रा पर शुक्रवार को राजधानी कीव पहुंचे। इस यात्रा के दौरान मोदी और Ukrain के राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की के बीच संघर्ष के शांतिपूर्ण समाधान पर विचार विमर्श होने की उम्मीद है। मोदी राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की के निमंत्रण पर Ukrain आए हैं। कीव की यात्रा से लगभग छह सप्ताह पहले मोदी ने रूस की यात्रा की थी, जिसके लिए अमेरिका और वेस्टर्न कंट्री ने इसकी आलोचना की थी। देश के 1991 में स्वतंत्र होने के बाद यह किसी भारतीय प्रधानमंत्री की पहली Ukrain यात्रा है। नई दिल्ली से रवाना होने से पहले PM modi ने कहा था कि एक मित्र और साझेदार के रूप में हम क्षेत्र में शांति और स्थिरता की शीघ्र बहाली की उम्मीद करते हैं।
ये भारत के बारे में बात ये कही जा रही है कि Bharat is walking on a tight डिप्लोमेटिक रोप के ऊपर चल रहा है और जिसमें ये आप कह सकते हैं कि नरेंद्र मोदी साहब जो हैं, he is one of the rare international leaders जो Ukrain भी जा सकते हैं और रशिया भी जा सकते हैं। बात है, अमूमन ये मुमकिन नहीं होता कि दोनों तरफ आप जा सकते हैं, लेकिन समहाउ इसे कह लेना कि वो जा रहे हैं और ये चीज़ सारी बात है, एक एक आपको एक्सेस देती है, ठीक है। इंडियन डिप्लोमेसी ये कहती है कि we do not work in either or, मतलब ये नहीं है कि हम इससे ताल्लुक और इससे ताल्लुक है, नहीं, we go with all, ठीक है जी। सो uh, एक चीज़ तो है कि यूक्रेनियन लीडर भी फ़ोन करते रहे नरेंद्र मोदी को और रशियन लीडर से भी बात होती रही है। uh, ये चीज़ें जो है they are there, but obviously क्या इसकी सिग्निफिकेंस है, क्या हो सकता है। अभी जब टॉक्स हो रही हैं ज़ेलेंस्की साहब की और मोदी साहब की, फाइनल कम्युनिके से पता चलेगा कि क्या होने वाला है। वेस्टर्न कैपिटल्स हैं वो बड़े खुश हैं इस हवाले से कि जी आ, मोदी साहब Ukrain पहुँचे हुए हैं और ज़ेलेंस्की और बाकी लोग बड़े डिसअपॉइंटेड थे जब नरेंद्र मोदी पहुँचे रशिया और उन्होंने कहा जी कि ब्लडी क्रिमिनल से मुलाकात कर रहे हैं। ये वर्ड बोले गए थे कि दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी का लीडर वर्ल्ड की दुनिया की सबसे ब्लडी जो क्रिमिनल है उससे जफीर लगा रहा है। ये ज़ेलेंस्की के वर्ड है, ठीक है जी। अच्छा, वैसे अगर इसको थोड़ा डाइसेक्ट किया जाए कि ज़ेलेंस्की का ये कहना कि वर्ल्ड्स लार्जेस्ट डेमोक्रेसी, ठीक है, मिल रही है, जो वर्ल्ड लार्जेस्ट डेमोक्रेसी का जो लीडर है वो हक कर रहा है, दुनिया के सबसे बड़े ब्लडी क्रिमिनल से हक कर रहा है, and there was no response from India. ये कोई आसान बात नहीं थी, ठीक है। वो ज़ेलेंस्की जिसको पूरे के पूरे वेस्ट की सपोर्ट हासिल हो, ठीक है जी। सो इंडिया ये समझता है कि कोई बात नहीं है, this is not a moment to respond to Zelensky. Zelensky को रिस्पॉन्ड करने का ये मोमेंट नहीं है। अगर हमने ज़ेलेंस्की को रिस्पॉन्ड कर दिया तो ज़ेलेंस्की का कद काठ थोड़ा और बड़ा हो जाएगा। मैं I wish कि पाकिस्तान नॉन अलाइंड रहता तो आज हम भी ना लड़ रहे होते, ना झगड़ रहे होते, ना कुछ कर रहे होते। ये जो चीज़ है इसको देखते हैं, आ, लेकिन आ, असल में मसला ये था कि जितने भी वेस्टर्न ममालिक हैं ना, वो समझते हैं कि now India owes us back. ये है वो माइंडसेट।
अमेरिकन और बहुत सारे पर्टिकुलरली अमेरिकन माइंडसेट ये है कि the India owes us back, India हमें ओ करता है जो हम उसको दे रहे हैं स्टेटस, जो हमने इंडिया का स्टेटस उठा दिया है, India should pay us back and that paying us back is listening us to our global strategic ambitions को सुने कि हम क्या कहते हैं। चाइना पे तुम नहीं कर रहे हैं, वो तुम्हारा डायरेक्ट मसला है, ठीक है, लेकिन ऑन यूक्रेन जो है वो uh, या बाकी जो रशिया पे हमारी बात सुनी जाए। पाकिस्तान को चाइना के अलावा कोई मुंह नहीं लगाता, इंडिया को भी रशिया के अलावा कोई मुंह नहीं लगाता रहा माजी में। अब इंडिया के पास पैसे हैं तो इंडिया ने भागना दौड़ना शुरू किया है, चाइना का मुकाबला कैसे करना है, राफेल किससे लेने हैं, फलां चीज़ किससे लेनी है, ये चीज़ें अब इंडिया वो जिसे कहते हैं ना, because of that defence, because of that एक तो पैसा और दूसरा रेलिवेंस की वजह से वो एक ही बात कर रहे हैं कि हाँ जी अब हमें uh, और ममालिक से भी चीज़ें लेनी चाहिए। सो इंडिया उस चीज़ में लग गया, और लेकिन अभी इंडिया के ऊपर जो प्रेशर है आ, वो यही है कि चाइना जो है वो कल को आ, आपको छोड़ेगा नहीं, ये एक तासुर दिया जा रहा है इंडिया को। <laughs> मुल्क जंग बंद नहीं कराना चाहता। जो जो वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज और अमेरिका है वो खामोश होकर बैठे हुए हैं, ईस्टर्न एंड सेंट्रल यूरोपियन ममालिक तड़प रहे हैं बिकॉज वो डायरेक्ट इम्पैक्ट करते हैं इन चीज़ों से। तो जंग बंद करवाना जो है ना, ये जो कई लोग कहते हैं जी वो मीडिएशन, क्यों नरेंद्र मोदी मीडिएशन करेगा? Narendra Modi never asked for a mediation early.
Narendra Modi साहब के इस ट्रैवल को एक बोल्ड स्टेप कहा जा रहा है, क्योंकि आप जानते हैं कि जंग लगी हुई है यूक्रेन और रशिया के बीच, लेकिन उन्होंने ये ट्रैवल यानी पोलैंड से कीव यूक्रेन तक का ट्रैवल ट्रेन पर किया है, वाया ट्रेन। जब वो पहुंचे कीव तो इंडियन डायस्पोरा बड़ी तादाद में मौजूद था वहां पर, और इंडियन डायस्पोरा ने बहुत ज्यादा जोश के साथ अपने प्राइम मिनिस्टर यानी इंडिया के प्राइम मिनिस्टर को वेलकम किया है वहां पर। और वहां पर इंडियन डायस्पोरा चांटिंग भारत माता की जय और मोदी मोदी मोदी। पाकिस्तानियों, आप क्या सोच रहे हैं इस बारे में कि ये क्या हो गया? तो देखिए, वो तो हर जगह पर यही करते हैं। मैं आपको बताती हूँ क्यों करते हैं, क्योंकि इंडियंस अपने कंट्री को, भारत को अपनी माँ समझते हैं। ये रिवाज, ये ट्रेडिशन, ये रूटीन, ये वर्ड्स जो हैं ये इंडिया के हैं। तो इंडियन डायस्पोरा इतना पावरफुल है यूक्रेन के अंदर, कीव में, या मुझे नहीं मालूम था, हमने नहीं सोचा था।